दोस्तों, क्या आपके पास Samsung Galaxy A03 Core है और आपकी डिवाइस पे किसी टाइप का लॉक लगा हुआ है? तो आप मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Samsung Galaxy A03 Core का pattern lock, pin lock और password lockremove करने का सबसे इजी, सबसे सटीक तरीका। अब दोस्तों, डिवाइस हमारी ऑन है और डिवाइस में प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि डिवाइस हमारी pattern lock है। मैं सिंपल यहाँ से डिवाइस को unlock करता हूँ और आप देख सकते हैं ड्रा unlock पैटर्न, डिवाइस हमारी pattern lock है। तो दोस्तों, अगर आप Samsung Galaxy A03 Core use कर रहे हैं और आपकी डिवाइस पे किसी भी टाइप का लॉक लगा हुआ है, जैसे कि pin lock, password lock या pattern lock, किसी भी टाइप का लॉक अगर आपके Samsung Galaxy A03 Core में लगा हुआ है तो आप मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Samsung Galaxy A03 Core का pattern lock, pin lock और password lockremove करने का सबसे ईजी तरीका। और घर बैठे बैठे मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने डिवाइस को unlock कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं परफेक्ट मोबाइल सॉल्यूशन। तो यहाँ दोस्तों आपने देखा डिवाइस हमारी पूरी तरह से pattern lock है। ओके, अब यहाँ दोस्तों इस डिवाइस को unlock करने के लिए सबसे पहले आपको इसे पूरी तरह से पावर ऑफ करना होगा। लेकिन इस डिवाइस में एक और प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है दोस्तों, आप डिवाइस को पावर ऑफ नहीं कर पाते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, डिवाइस हमारी pattern lock है और मैं डिवाइस को पावर ऑफ कर रहा हूँ। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ये देखिए मैंने डिवाइस को पावर ऑफ किया। ओके, लेकिन ये देखिए यहाँ पे जब मैं पावर ऑफ कर रहा हूँ डिवाइस को, तो यहाँ पे डिवाइस का pattern lock मांग रहा है, यानी कि डिवाइस को पावर ऑफ करने के लिए आपको डिवाइस का पैटर्न ड्रा करना होगा। ये देखिए, draw pattern to turn off phone. Okay, अगर आपको डिवाइस का पैटर्न नहीं मालूम है या पिन नहीं मालूम है तो आप डिवाइस को पावर ऑफ नहीं कर पाएंगे। ये देखिए, डिवाइस को मैं पावर ऑफ नहीं कर पाऊंगा क्योंकि डिवाइस का हमें पैटर्न, पिन, पासवर्ड नहीं मालूम है। ओके, तो कैसे इस डिवाइस को unlock किया जाए दोस्तों, कैसे इसका pattern lock, pin lock और password lockremove किया जाए। वीडियो के सारे स्टेप्स को बहुत ध्यान से देखिएगा, कोई भी स्टेप आप स्किप नहीं करिएगा। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको Samsung Galaxy A03 Core को घर बैठे बैठे unlock करना है। ओके, तो आपको करना क्या होगा दोस्तों, इससे पहले दोस्तों हम आ जाते हैं डिवाइस के राइट साइड में। डिवाइस के राइट साइड में आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे आप देखिए आपको तीन बटन देखने को मिलती है। सबसे ऊपर की तरफ देखिए वॉल्यूम अप, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको पावर unlock बटन देखने को मिलेगी। ओके, अब दोस्तों इस डिवाइस को unlock करने का जो मेथड है, सबसे पहले वो मेथड इस वीडियो में मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। उसके बाद ये चीज़ मैं खुद प्रैक्टिकली करके आपको दिखाऊंगा। ओके, तो आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है कि ये जो तीनों बटन है, वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, ओके, आपको इन तीनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है नियर अबाउट टेन सेकेंड तक। ध्यान से सुन लीजिए दोस्तों, ध्यान से सुनिए और अच्छे से समझिए। वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन तीनों बटन को आपको एक साथ प्रेस करके रखना है नियर अबाउट टेन सेकेंड तक। ओके, आफ्टर टेन सेकेंड आपकी डिवाइस ऑटोमेटिकली पावर ऑफ होगी।
जैसे ही पावर ऑफ होगी दोस्तों, तुरंत आप तीनों बटन से अपनी फिंगर हटाएंगे और उसके बाद आप वॉल्यूम अप और पावर बटन को प्रेस कर देंगे। ओके, वॉल्यूम अप और पावर बटन को प्रेस करने के बाद आपको वेट करना है जब तक कि आपके डिवाइस पे samsung galaxy का लोगो ना आ जाए। जब आपकी डिवाइस ऑन होगी तब जाके आप इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे और कुछ सेकंड वेट करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी device Samsung Galaxy A03 Core पूरी तरह से recoverymode पे एक्टिव हो जाएगी। ओके, अब चलिए ये चीज़ मैं खुद प्रैक्टिकली आपको करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ दोस्तों अभी भी देख सकते हैं डिवाइस हमारी पूरी तरह से pattern lock है। ओके, मैंने आपको बताया दोस्तों कि आपको वॉल्यूम अप डाउन और पावर बटन, इन तीनों बटन को एक साथ प्रेस करना है। बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों वीडियो। ओके, तो ये देखिए, ये रहा वॉल्यूम अप डाउन और पावर बटन। मैं क्या करता हूँ, इन तीनों बटन को एक साथ प्रेस करता हूँ। नियर अबाउट टेन सेकेंड तक प्रेस करके रखना है, डिवाइस आपकी पावर ऑफ हो जाएगी। ये देखिए पावर ऑफ हुई, हम तुरंत तीनों बटन से अपनी फिंगर हटाएंगे और वॉल्यूम अप और पावर बटन को प्रेस कर देंगे। ये देखिए डिवाइस ऑन हो गई। ओके, और अभी ऑफ होगी, ये देखिए। ओके, अब हम अपनी फिंगर यहाँ से हटा देंगे। ओके, और अब आपको ऐसे ही वेट करना है। आप वेट करिए और आप देखेंगे दोस्तों आपकी device Samsung Galaxy A03 Core पूरी तरह से recoverymode पे एक्टिव हो जाएगी। आपको ऐसे ही वेट करना है। मैंने आपको बताया था कि जैसे ही आपको samsung galaxy का लोगो दिखे तब जाके आपको दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेनी है। और ये देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, और आप देख सकते हैं हमारी device Samsung Galaxy A03 Core पूरी तरह से recoverymode पे एक्टिव हो चुकी है और रिकवरी के सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। ओके, वीडियो को दोस्तों अगर आपने ध्यान से देखा और मेरी कही हुई बातों को अगर आपने अच्छे से फॉलो किया तो आप डिवाइस को हंड्रेड परसेंट घर बैठे-बैठे unlock कर पाएंगे। ओके, इसलिए मैं बार-बार बोलता हूं कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिए। ओके, अब दोस्तों हमें डिवाइस को unlock करना है, डिवाइस का pattern lock, pin lock और password lock ब्रेक करना है। इसलिए यहाँ पे एक ऑप्शन है वाइप डेटा factory reset का, हमें जाना होगा वाइप डेटा factory reset वाले ऑप्शन पे। तो बहुत आसान है, आप सिंपल वॉल्यूम डाउन बटन को प्रेस करें और आप चले आए वाइप डेटा factory reset वाले ऑप्शन पे। ओके, हम चले आए वाइप डेटा factory reset वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे आने के बाद आपको ओके करना होता है। तो ओके करने के लिए मैं आपको बता दूं, आपको पावर बटन का यूज करना होता है। ओके, तो मैंने बताया आपको यहाँ पे ओके करना है, तो ओके करने के लिए आप यहाँ पावर बटन को एक बार प्रेस करेंगे। ओके, जैसे ही पावर बटन को प्रेस करेंगे दोस्तों तो यहाँ आपके सामने दो ऑप्शन आएगा, कैंसल और factorydatareset. आपको जाना है सेकंड वाले ऑप्शन पे, यानी कि factorydatareset वाले ऑप्शन पे। तो बहुत आसान है, आप सिंपल वॉल्यूम डाउन वाली बटन को एक बार प्रेस करें तो ये देखिए आप आ चुके हैं factorydatareset वाले ऑप्शन पे। ओके, यहाँ पे आने के बाद आपको ओके करना होता है और ओके करने के लिए आपको पावर बटन को प्रेस करना है। लेकिन एक मिनट दोस्तों, आप यहाँ ओके करने के लिए जैसे ही पावर बटन को प्रेस करेंगे, दोस्तों मैं आपको बता दूं आपके डिवाइस का सारा का सारा डेटा, जैसे कि आपका म्यूज़िक, कॉन्टैक्ट, इमेज, वीडियोस, जो भी है आपके डिवाइस में जो भी डेटा है वो सारा का सारा डेटा यहाँ पे डिलीट हो जाता है। और एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, डेटा बचाने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। अगर ऐसा कोई भी ऑप्शन होता तो इस वीडियो में मैं आपसे ज़रूर शेयर करता। ओके, तो चूंकि दोस्तों हमें डिवाइस को unlock करना है, डिवाइस का pattern lock, pin lock और password lock ब्रेक करना है, इसलिए हमें सिंपल पावर बटन को प्रेस करना होगा, यानी कि ओके करना होगा। तो चलिए पावर बटन को एक बार प्रेस करते हैं और यहाँ देखिए दोस्तों फॉर्मेटिंग डेटा, नीचे की तरफ देखिए फॉर्मेटिंग डेटा। आपको कुछ सेकेंड वेट करना है और कुछ सेकेंड वेट करने के बाद आपकी डिवाइस टोटली फिर से recoverymode पे एक्टिव हो जाएगी, यानी कि आपके डिवाइस का वाइप डेटा कंप्लीट हो चुका है। आप नीचे की तरफ देख सकते हैं, ये देखिए डेटा वाइप कंप्लीट, ये मैसेज आ जाएगा कुछ सेकंड वेट करने के बाद और फिर से आपकी डिवाइस recoverymode पे एक्टिव हो जाएगी। ओके, अब ऊपर की तरफ देखिए लिखा है रिबूट सिस्टम नाउ, यानी कि सिस्टम को रिबूट करिए, क्योंकि आपके डिवाइस का डेटा वाइप कंप्लीट हो चुका है। आप सिस्टम को रिबूट कर दीजिए। तो सिस्टम को रिबूट करने के लिए आपको ओके करना होगा, यानी कि पावर बटन को एक बार प्रेस करना होगा। तो चलिए यहाँ पावर बटन को एक बार प्रेस करते हैं और जैसे ही आप पावर बटन को प्रेस करेंगे दोस्तों, यहाँ आपकी device Samsung Galaxy A03 Core पूरी तरह से रिबूट हो जाएगी। आप देख सकते हैं। ओके, डिवाइस हमारी रिबूट हो गई और अब आप वेट करिए डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने तक, चालू होने तक। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब आपकी डिवाइस रिबूट होने के बाद पूरी तरह से एक्टिव होगी, चालू होगी, तो दोस्तों आप देखेंगे कि आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा और आपकी device Samsung Galaxy A03 Core पूरी तरह से unlock हो चुकी होगी, पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं Samsung Galaxy A03 Core को hard reset करके डिवाइस का pattern lock, pin lock और password lock remove करने का सबसे ईजी, सबसे सटीक तरीका। ये जो मेथड है दोस्तों मैंने आपको बताया, इस मेथड को बोलते हैं hardreset. और मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे-बैठे आप अपने Samsung Galaxy A03 Core को hardreset करके डिवाइस का pattern lock, pin lock और password lock remove कर पाएंगे। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों आप अपने सवाल और प्रॉब्लम हमसे शेयर कर सकते हैं। आप अपने सवाल और प्रॉब्लम आप हमारे यूट्यूब वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करिए, मुझसे शेयर करिए, मैं जल्द से जल्द आपको बेहतर से बेहतर सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा। आप अपनी प्रॉब्लम इंस्टाग्राम के माध्यम से भी मुझे शेयर कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देता हूं, आप वहां जाइए, मुझे फॉलो करिए और डायरेक्टली अपनी प्रॉब्लम मुझसे शेयर करिए। मैं जल्द से जल्द आपको बेहतर से बेहतर सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा।
एक चीज़ आपको ध्यान देना है दोस्तों, जब भी आप डिवाइस को hard reset करते हैं तो डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव होने में वक्त लगता है। आपको वेट करना है इसे पूरी तरह से एक्टिव होने तक। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली स्टार्टिंग एंड्रॉयड ये मैसेज आ गया। आप यहाँ कुछ सेकंड और वेट करें तो आप देखेंगे कि आपकी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी। और ये देखिए, हमने कुछ ही सेकंड वेट किया और फाइनली हमारी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो गई। आपको याद होगा दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब आपकी डिवाइस रिबूट होने के बाद पूरी तरह से एक्टिव होगी तो आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा। अब देखिए यहाँ किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है, यानी कि हमारी device Samsung Galaxy A03 Core पूरी तरह से unlock हो चुकी है। मैं कंप्लीटली सेटअप करके आपको दिखा देता हूँ। ओके, तो चलिए सेटअप करते हैं। तो इसके लिए हम सिंपल यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। ओके, उसके बाद ये देखिए, ये जो बॉक्स है I have read and agree, आपको इस बॉक्स को चेक करना होता है। उसके बाद आप नेक्स्ट करिए। ओके, यहाँ देखिए दोस्तों स्किप का ऑप्शन है तो आप स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ओके, यहाँ देखिए डोंट कॉपी, नेक्स्ट आपको डोंट कॉपी पे क्लिक करना है। जस्ट अ सेकेंड, कुछ सेकेंड वेट करेंगे। उसके बाद नीचे से यहाँ देखिए नेक्स्ट आपको करना है। ओके, यहाँ देखिए, यहाँ से आपको मोर, मोर, एक्सेप्ट। ओके, यहाँ दोस्तों आप चाहें तो फिर से पैटर्न, पिन या पासवर्ड अपना अप्लाई कर सकते हैं। ओके, लेकिन फिलहाल के लिए मैं इस ऑप्शन को स्किप करूंगा, इसलिए मैं सिंपल स्किप पे क्लिक करूंगा। यहाँ से स्किप एनीवे। ओके, यहाँ से फिर से देखिए स्किप का ऑप्शन है, आप स्किप पे क्लिक करें। यहाँ से आपको नेक्स्ट करना है। ओके, और ये देखिए यू आर ऑल सेटअप, आपको पहले फिनिश करना है और अभी आपको वेट करना है। ओके, और ये देखिए जैसे ये एंड्रॉयड सेटअप हमने पूरी तरह से कंप्लीट किया दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारी device Samsung Galaxy A03 Core पूरी तरह से unlock हो गई, डिवाइस हमारी पूरी तरह से एक्टिव हो गई। और अब देखिए दोस्तों, डिवाइस पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। हमारी device Samsung Galaxy A03 Core पूरी तरह से unlock हो चुकी है, एक्टिव हो चुकी है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये ट्रिक आपको कैसा लगा दोस्तों? मुझे उम्मीद है दोस्तों कि ये ट्रिक आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ दोस्तों एक बार फिर से मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.